नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान के विभाग यानी कि sections of diet. इससे पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को डाइट का परिचय बताया हुआ है और साथ ही डाइट के उद्देश्य बताए हुए हैं। इनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से आप टॉपिक को कवर कर लीजिएगा। ये पूरा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है जिसको मैंने छोटे-छोटे टॉपिक्स में विभाजित किया है। जब सारे टॉपिक्स की लिंक एक जगह दे दूंगी तो पूरा प्रश्न आपका अच्छे से बन जाएगा। आइए शुरू करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको free of cost डीएलएड second का पूरा कोर्स कराया जा रहा है। वही बुक से कराया जा रहा है जो कि चलती है। कई बार कंफ्यूजन होता है कि कौन सी बुक खरीदें, कौन सी बुक खरीदें, तो यहाँ पे आपको कोई सी बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सारे वीडियो अच्छे से देखिए, आपका पूरा कोर्स जो है यहीं पे कवर हो जाएगा। आइए शुरू करते हैं। जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान के निम्नलिखित विभाग हैं। देखिए कौन-कौन से हैं। पहला विभाग है इसका प्रशासनिक शाखा प्रभाग। प्रशासनिक शाखा प्रभाग क्या है कि इसके निम्नलिखित कार्य क्षेत्र हैं। प्रशासनिक शाला प्रभाग के क्या कार्य क्षेत्र होते हैं? देखिए अगर प्रश्न पूछे कि प्रशासनिक शाखा प्रभाग के कार्य लिखिए तो क्या लिखना है, ध्यान दीजिएगा। पहला है आपका संस्थान के समस्त क्रियाकलापों की क्रियान्विति हेतु पहल करना। जो जो क्रियाकलाप संस्थान में हो रहे हैं उनकी सबकी क्रियान्विति हेतु पहल करना। और दूसरा है प्रशासन संबंधी गतिविधियों का संचालन करना। जो भी प्रशासन में गतिविधियां होती हैं, जो भी क्रियाकलाप होते हैं, उनका संचालन करना। ठीक है, संचालन करना यानी कि चलाना। अगला है आपका संस्थान से संबद्ध अभिकरणों से सहयोग मार्गदर्शन का आदान प्रदान करना। जो भी संस्थान से संबद्ध अभिकरण है उनके सहयोग से मार्गदर्शन का आदान प्रदान करना। ये क्या है आपका जो है प्रशासनिक शाखा प्रभाग का कार्य क्षेत्र है। अगला है आपका योजना एवं प्रबंध। योजना एवं प्रबंध के अंतर्गत निम्नलिखित कार्य होते हैं, कौन-कौन से देखिए। पहला है प्रधानाध्यापकों, शाला संगम अध्यक्षों एवं ब्लॉक स्तर के शिक्षा अधिकारियों का प्रशिक्षण। ये जो डाइट होती है ये आपके एरिए में या डाइट, डाइट के अंतर्गत जितने भी विद्यालय आते हैं, प्राथमिक विद्यालय या माध्यमिक विद्यालय जितने आते हैं, उन सब की जो उनका उन सब का जो क्रियाकलाप होता है उसका एक तरीके से उसका जो संचालन होता है डाइट के द्वारा किया जाता है। तो इसमें क्या है कि जो भी प्राथमिक स्कूल के प्रधानाध्यापक होते हैं उनको, वो जो शाला संगम के अध्यक्ष होते हैं, ब्लॉक स्तर के शिक्षा अधिकारियों को यहाँ पे प्रशिक्षण दिया जाता है, यानी कि सिखाया जाता है किस तरीके से वो शिक्षा को आगे बढ़ाएं, बच्चों को कैसे पढ़ाएं। ठीक है, स्कूल मैपिंग, माइक्रो प्लानिंग में अधिकारियों का सहयोग प्रदान करना। स्कूल की मैपिंग कैसी हो, माइक्रो प्लानिंग कैसी हो, उन अधिकारियों को जो है सहयोग प्रदान करना क्या है, डाइट का कार्य होता है। डाइट में जो ये विभाग है, इस विभाग का कार्य है, ठीक है। अगला है शैक्षिक दत्त संकलन करना और अंतिम है पिछड़े क्षेत्रों का शैक्षिक दृष्टि से आकलन करना। जो भी क्षेत्र पिछड़े हैं उनको अच्छे उन उन पे नज़र रखना कि उनमें पढ़ाई लिखाई कैसे हो रही है। जो कि शिक्षा के क्षेत्र पिछड़े इलाके हैं जहाँ पे शिक्षा संभव नहीं है, उपर्युक्त उपकरण नहीं है, तो उन सबको जो है शैक्षिक दृष्टि से उनका आकलन करना क्या है, जो है ये आपका योजना एवं प्रबंध के अंतर्गत ये करना होता है। अगला है आपका पाठ्यक्रम शिक्षण सामग्री विकास एवं मूल्यांकन का प्रभाग। इसमें क्या होता है देखिए, इसके अंतर्गत अप्रिली कार्य क्षेत्र हैं। पाठ्यक्रम विकसित करना, मूल्यांकन विधाओं पर कार्य करना या कार्य आयोजित करना, तकनीकी शिक्षण कार्यक्रम, जिला संदर्भ इकाई प्रभाग कार्यक्रम में सहयोग प्रदान करना। पाठ्यक्रम विकसित करना आप जानते ही हैं, जो भी बच्चे पाठ पढ़ रहे हैं उस उसमें विकसित करना, उसका और विकास करना, उसमें क्या क्या जोड़ा जा सकता है, क्या घटाना है, क्या सही है, क्या गलत है, उसका चयन करना और मूल्यांकन विधाओं पे कैसे कार्य होता है ये चीज़ करना, साथ ही शिक्षण की तकनीकी कैसी होनी चाहिए इस पर कार्यक्रम, यानी कि कार्यक्रम के हिसाब से आ, सामने वाले जो शिक्षक हैं उनको समझाना। अगला है सेवारत शिक्षक प्रशिक्षण के क्षेत्र अंतःक्रिया नवाचार समन्वय। देखिए इसमें क्या होता है कि इसके निम्नलिखित कार्य क्षेत्र हैं क्या क्या, कि सेवारत शिक्षकों शिक्षक प्रशिक्षण अभिनव अभिनवन कार्यक्रम आयोजित करना, शिक्षा प्रशासन की शिक्षा प्रशासन को जिला शैक्षिक योजना क्रियानुसंधान द्वारा शैक्षिक समस्याओं का समाधान खोजना और नवीन शिक्षण तकनीक का प्रभावी उपयोग करना। अगला है आपका कि शैक्षिक प्रौद्योगिकी। शैक्षिक प्रौद्योगिकी के अंतर्गत निम्नलिखित कार्य क्षेत्र आते हैं, कौन कौन से देखिए, कम लागत की शैक्षिक सामग्री तैयार करना, जो भी शिक्षण सामग्री तैयार करना उसमें लागत कम लगे, ठीक है। कैंप लैब दृश्य श्रव्य सामग्री का रखरखाव उपयोग तथा प्रदर्शन। दृश्य श्रव्य सामग्री जानते हैं, जिसको देख सकते हैं और सुन सकते हैं, तो उसका रखवा रखवाली करना, उस उसमें कैसे रख रखाव करना, किस तरीके से उसको अच्छे से रखा जाए, और जो लैब होती है उसका भी रख रखाव करना, उपयोग तथा प्रदर्शन नहीं कैसे उसको दिखाया सुनाया जाए, ये सारी चीज़ जो है किसके अंतर्गत आती हैं आपके शैक्षिक प्रौद्योगिकी के। साथ ही वीडियो ऑडियो का संग्रह, स्लाइड्स, कसेट, फिल्म्स का आदान प्रदान एवं प्रभावी शिक्षण में उपयोग करना, ठीक है। अगला है आपका जिला संदर्भ इकाई प्रौढ़ अनौपचारिक शिक्षा।
प्रौढ़ क्या है? जैसे कि जो युवा लोग हैं उनको युवा से ज़्यादा बड़े हैं मतलब प्रौढ़ शिक्षा। अनौपचारिक शिक्षा क्या है? इसके अंतर्गत जिला प्रौढ़ अनौपचारिक शिक्षा कार्यक्रम का समन्वय करना, अनुदेशकों, पर्यवेक्षकों को प्रशिक्षित करना आदि कार्य क्षेत्र आते हैं। किसके अंतर्गत? आपके जिला संदर्भ इकाई प्रौढ़ अनौपचारिक शिक्षा। अगर पूछ ले कि जिला संदर्भ इकाई प्रौढ़ अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत कौन कौन से कार्य क्षेत्र आते हैं तो आप ये लिख सकते हैं इतना, ठीक है। अगला है सेवारत शिक्षक प्रशिक्षण, सेवा पूर्व शिक्षक प्रशिक्षण। इस प्रभाग के अंतर्गत प्राथमिक स्तर के अध्यापकों के लिए सेवा पूर्व प्रशिक्षण एसटीसी आदि कार्य क्षेत्र आते हैं। सेवा पूर्व यानी कि जो पढ़ाने जा रहे हैं, अभी वो पढ़ा नहीं रहे हैं, उससे पहले उनका जो प्रशिक्षण होता है वो इसके अंतर्गत आता है, डाइट के अंतर्गत, ठीक है। कार्यानुभव, इसके अंतर्गत क्या क्या कार्य क्षेत्र हैं अगर पूछे कार्यानुभव के कार्य क्षेत्र लिखिए तो आप ये लिख सकते हैं। क्या क्या लिख सकते हैं कि शिक्षण अधिगम सामग्री तैयार करना, कार्यानुभव कार्यक्रम में प्राथमिक है, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, प्राथमिक उच्च प्राथमिक विद्यालय एवं प्रौढ़ शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा केंद्रों को सहयोग प्रदान करना, सामुदायिक सेवा कार्यक्रम आयोजित करना, ठीक है। ये सब क्या हो गया आपका जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान के विभाग हो गए। अगर आपको पोस्ट अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि दूसरे जो आपके मित्र हैं उनको लाभ मिल सके। आप सभी का धन्यवाद। और जो जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण के कार्य हैं इसका टॉपिक मैं आपको अगले वीडियो में करवाऊंगी। आप सभी का धन्यवाद।